कैसे बनाएं मीट डंपिलिंग्स? आप पहले से ही जानते हैं कि मीट बंस को नरम क्रस्ट, पोर्क फिलिंग और बटेर अंदे के साथ कैसे बनाया जाता है? पहले स्वाद से ही आकरशक स्वाद मीचे दिये गए निर्देशों को अंदेखा न करें, यदि आप इस स्वादिष्ट और पौश्टिक गुलगुले को अपनी रसोई में ही प्राप्ट करना चाते हैं मीट बंस हर किसी के लिए एक भेतरीन स्नैक है, खास कर खाली पेट सफेद पपड़ी, दुबला मास, बटेर अंडे, बिल्ली के मश्रूम के साथ मिश्रित, अंदर स्वाद से भरपूर, पकोड़ी को कई लोगों का पसंदीदा व्यंजन बना दिया है यदि आप इस केक को घर पर बनाना चाहते हैं, तो आप किसका इंतजार कर रही हैं, चलिए रसोई में चलते हैं, और एशियाई और यूरोपिय केक अभी बनाते हैं विशय सूची 1. सामगरी तयार करें 2. घर पर सिंपल स्टीम्ड पोर्क बंस कैसे बनाएं 1. केक का आटा तयार करें 2. मास भराई तयार करें 3. केक में 3. भाप से पका पाव 4. कुछ महत्वपूर्ण नोट्स 1. सामगरी तयार करें 3. पाई क्रस्ट 300 ग्राम आटा 30 ग्राम चीनी नमक 10 ग्राम खमील 150 मिलिलीटर फिल्टरड पानी केक भरना 250 ग्राम दुबला मास 10 बटेर अंदे मश्रूम हरा प्याज 2 घर पर आसानी से कैसे बनाएं स्टीम्ड मीट पकोडी बेकिंग पावडर तयार कर लें 100 मिलिलीटर गर्म पानी में चीनी के साथ मिला खमीर डाले फिर अच्छी तरह से हिलाएं पानी में घुलनशील सामगरी डालें तयार मैदा को एक बड़े प्याले में निकाल लीजिए फिर इसमें चीनी और नमक डालकर मिक्स कर लीजिए सामगरी को समान रूप से फैलाएं आटे में धीरे धीरे खमीर मिलाते रहें थोड़ा पानी डालें फिर अपने हाथों से आटे को कई बार गूंधी जब तक की चिकना आटा न बन जाए अगर आटा आपके हाथों में चिपक रहा है तो आप थोड़ा और मैदा मिला ले लेकिन ज्यादा मैदा न डाले आटा सुखा होगा मिलाने के बाद आटे के कटोरे को धकने के लिए एक नम कपड़े का उप्योग करें फिर पकोड़े के आटे को लगभग एक घंटे के लिए सेके जब तक की आटा फिर से फूल न जाए खमांस बनाना लीन पोर्क खरीदे, धोए, फिर कीमा करें कटोरे में मश्रूम और हरा प्यास डाले, अच्छी तरह मिलाए फिर स्वाद के लिए थोड़ा और मसाला मैरिनेट करें बटेर के अंडे एक बरतन में उबाले जाते हैं फिर खोल से छील कर पूरे छोड़े जा सकते हैं या आधे में काटे जा सकते हैं फिर बटेर अंडे लपेटने के लिए तयार करने के लिए केक मिश्रण ले फिर इसे काटने के आकार के बॉल्स में रोल करे केक में करके वाले पकोडे के आटे को निकाल ले फिर आटे को लोचदार बनाते हुए फिर से कुछ बार गूंदे आटे को छोटे बराबर भागों में बाट ले एक रोलिंग पिन का उप्योग करके भरने को केंद्र में रखे अगला आटे के किनारों को चुटकी में एक लहरदार आकार बनाते हुए दी स्टीम्ड केक केक को मोल्ड करने के बाद केक को लगभग 20 मिनट के लिए छोड़ दे केक को आराम करने दे इसके बाद केक को स्टीमर में डाले तरकीब यहाँ है कि आपको भाप के पानी के नीचे और सिरका डालना चाहिए ताकि पपड़ी का रंग सुन्दर सफेद हो जाए केक को पकने तक स्टीम करें फिर इसे निकाल कर प्लेट में रखें और तुरंद इसका आनन ले तीन आवशक तैयार उतपाद सेमवई से भरे पकोड़े की इस रेसिपी के साथ आपको स्वादिष्ट सम्रिद केक का एक बैच मिलेगा जिसे आप बिना बोर हुए हर समय खा सकते हैं पप्री नरम और स्पंजी होती है पीला नहीं, मास आकरशक, गर्म होता है इसे खाने वाला हमेशा याद रखेगा और कभी नहीं भूलेगा चार कुछ जरूरी सूचना पकोडे बनाने के लिए आटा गूंथ दे समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए यदि आपको आटा गूंथा हुआ दिखाई दे रहा है तो आपने बहुत अधिक पानी डाला है इसलिए आटे को गूदने से बचाने के लिए आपको बस धीरे धीरे पानी डालना चाहिए आटा डालना और गूंधना चाहिए जब तक कि आपको अपनी पसंद का आटा न मिल जाए केक को बहुत लंबे समय तक न रखें या मिश्रन प्रक्रिया के दोरान बहुत सारे बेकिंग पाउडर बेकिंग पाउडर का उप्योग करें क्योंकि इससे केक के आटे में खटी गंद आ जाएगी क्या मैदा का इस्तमाल पकोडे बनाने के लिए करूँ आटे का मुख्य उप्योग आटा को तेजी से और अधिक समान रूप से किन्वित करना है तो आप इस आटे का इस्तमाल मीट के पकोडे बनाते समय कर सकते हैं हालां की आटे की मात्रा के अनुसार आटे की मात्रा को सावधानी पूर्वक समायोजित करने की आवशकता है यदि बहुत अधिक जोडा जाता है तो आटा खटा हो जाएगा पकोडी कब खानी चाहिए? किसके साथ खाना अच्छा है? पकोडे खाने में सबसे ज्यादा स्वादिश्ट लगते हैं क्योंकि इस समय पपड़ी बहुत नरम होती है अंदर की फिलिंग गर्म होती है बेहद आकरशक होती है यदि बहुत देर के लिए बाहर छोड़ दिया जाए तो पपड़ी गीली और चप्ती हो जाएगी केक का स्वाद अब स्वादिश्ट नहीं होगा वियतनामी लोगों को अकसर किसी भी समय पकोडी खाने की आदत होती है जैसे नाश्टा, नाश्टा या भूख लगने पर आम तौर पर केक को किसी अन्य सामगरी के साथ परोसने की आवशक्ता नहीं होती है लेकिन अगर आपको मसालेदार खाना पसंद है तो स्वाद बढ़ाने के लिए आप इसे चिली सौस के साथ इस्तमाल कर सकते हैं पकोडी को कैसे संदक्षित करें यदि आप यह सब नहीं खा सकते हैं तो आप केक को फ्रिज में रख सकते हैं इस तरह यह केक को लगभग एक हफते तक रखेगा भोजम करते समय आपको बस केक को भाब देना है अगर आप केक को फ्रीजर में रखते हैं तो इसे दो हफते तक स्टोर किया जा सकता है मास के साथ पकोडी बनाने के तरीके के साथ बहुत उधम मचाने वाला या जटिल नहीं है आपके पास अपने परिवार का तुरंट इलाज करने के लिए एक स्वादिष्ट गर्म स्टीम्ड मीट बन है यदि आपके पास समय है तो आप पकोडी बनाने के और तरीके सीख सकते हैं रेसिपी भी जल्दी और सरल है घर पर इस स्वादिष्ट केक को बनाते समय आपकी सफलता की कामना करता हूँ यूरेशियन बेकरी शिक्षन पाठिक्रमों के बारे में अधिक जानकारी के लिए मुफ परामर्श सहायता के लिए कृप्या नीचे रजिस्टर या लाइक बटन में अपनी जानकारी छोड़ दे